अब हम बनाएंगे हाइडीब ड्रावर हाइडीब ड्रावर के बेस पैनल की साइज अपर और मिडल ड्रावर उतनी है याने 787 mm by 490 mm और बैक पैनल के बिट अपर और मिडल ड्रावर उतनी है याने 777 mm मगर उसके हाइट होगी 189 mm याने high deep drawer के back panel की final size 777 mm by 189 mm होगी अब हम high deep drawer को install करेंगे यह high deep drawer का best panel है यह दो slider cap है यह slider है यह rear connector है और यह दो railing है और यह back panel है अपर और middle drawer की तरह ही base panel पर gap को इसको उसे fit कर दीजिए और यह दो दो प्राप्ट झाल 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 बैस पैनल के बैक साइड में दोनों रियर कनेक्टर फिट कर दीजिए बैक पैनल को दोनों रियर करेक्टर के बीच में रख दीजिए और ड्रिल करके इस पूसे फिट कर दीजिए झाल झाल अब स्लाइडर को कैबिनेट में फिट करने के लिए कैबिनेट में मेजरमेंड लेकर मार्किंग कीजिए वहाँ पैंसल से लाइन खीचिए मार्क जगह पर पंच कीजिए और ड्रिल करके स्लाइडर को लाइन से मैच करके इसको फिट कर दीजिए उसी तरह दूसरे स्लाइडर को भी फिट कीजिए मार्क जगए झाल झाल ड्रॉवर को स्लाइडर में इन्सेट करके प्रेस फिट की दिये अब क्लिप को शटर पर फिट करने के लिए कैबिनेट के फ्रेंट साइट से क्लिप के होल्स के अनुसार टॉप से और साइट से मेजरमेंट निका लिए अब लिए हुए मेजरमेंट की अनुसार शटर पर मार्क कीजिए अब लिए अब लिए बष़ लिए करेंग लिए है अब लिए करेंग अब लिए करेंग लिए झारी हुआ पहा है अब मार्क की एक जगे पर पंच करें और ड्रिल कर दीचिए और कैप के अंदर से दुनों शटर क्लिप निकाल दीजिए शटर क्लिप को इस कुछ से फिट कर दीजिए शटर फूर ब्रॉवर में इंसेट कीजिए तीनों ड्रॉवर के इंस्टॉल होने के बाद अगर तीनों ड्रॉवर एक लेवल पर नहीं है तो उन्हें स्कुरू के सेटिंग से एक लेवल पर सेट किया जा सकता है देखिए इस तरह से अब ध्यान से देखिए कौन से स्कुरू की सेटिंग करनी है तीनों ड्रॉवर के लेवल पर नहीं है देखा स्कुरू के सेटिंग करने से तीनों ड्रॉवर एक लेवल पर हो गए अगर दोनों ड्रॉवर की गैप कम ज्यादा है तो आप उसे भी स्कुरू से सेटिंग करके तीनों को एक लेवल पर ला सकते देखिए इस तरह से देखा स्कुरू के सेटिंग करने से तीनों ड्रॉवर की लेवल एक जैसे हो गई अब ड्रॉवर रेलिंग को फिट करने के लिए ड्रॉवर को बाहर निका लिए और बेस पैनल से रियर कनेक्टर तक मेजरमेंट निका लिए और वही मेजरमेंट शटर पर बेस पैनल से परलेल डिस्टेंस निकाल कर मार्क की लिए और पंच करके 10 mm के ड्रिल पिट से दिल कीजिए और पूल और वियर कनेक्टर मेदेलिंग को फिट की दिये और पूल करके 10 mm के दिल कि अज्वीद आदे आसे लिक दिल का रवी रवीजिए ग्रॉवर को स्टाइडर में इंसर्ट केजिए हो गया है इडिप रॉवर्ट तैयार